हेलो Hindi Medium Academy में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं अरुण कुमार यादव और आज मैं शुरू कर रहा हूं गणित कक्षा नौ का अध्याय दस, जिसका नाम है वृत्त। तो इस चैप्टर के बारे में जो भी बेसिक से लेके एडवांस तक कॉन्सेप्ट्स हैं, सारे के सारे मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। हर एक परिभाषा से लेके जितनी भी प्रमेय है वो सारी की सारी मैं आपको यहाँ पे समझाऊंगा। देखो, जो प्रमेय है उनको हम सिद्ध किसी और वीडियो में करेंगे, लेकिन जो भी प्रमेय है, जितनी भी प्रमेय इस चैप्टर में है, उन सबको हम समझेंगे इस वीडियो में, सिद्ध हम किसी और वीडियो में करेंगे। साथ ही साथ जो प्रश्नावली के प्रश्न है वो भी हम किसी भी और वीडियो में करेंगे, लेकिन जो उन प्रश्नों को करने के लिए हमें बेसिक बातें पता होनी चाहिए, बेसिक कॉन्सेप्ट पता होनी चाहिए, वो हम यहाँ पे समझने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। देखो, चैप्टर का नाम क्या है, वृत्त। तो सबसे पहले समझो वृत्त क्या होता है। ये आकृति जो आपको दिख रही है, आपने बहुत बार देखी होगी, इसको हम बोलते हैं वृत्त। अब वृत्त की परिभाषा क्या है पहले मैं आपको यहाँ पे पढ़ के बताता हूँ, और फिर ये परिभाषा जो है, ये वृत्त की परिभाषा कैसे है, मतलब इस परिभाषा के हिसाब से अगर हम चले तो हमें वृत्त कैसे मिल जाएगा, हमें आपको वो भी करके दिखाऊंगा। पहले मैं यहाँ पे पढ़ देता हूँ क्या लिखा हुआ है। देखो, यहाँ पे लिखा हुआ है, एक तल पर उन सभी बिंदुओं का समूह जो तल के एक स्थिर बिंदु से एक समान दूरी पर स्थित हो, एक वृत्त कहलाता है। मतलब क्या, पहली बात हो रही कोई तल होना चाहिए, मतलब समतल की बात कर रहे हैं हम। उसी तल पे कोई एक स्थिर बिंदु है अगर, तो उस स्थिर बिंदु से जितने भी दूसरे बिंदु होंगे जो समान दूरी पे स्थित होंगे, वही मिलके क्या बनाएंगे, वृत्त बनाएंगे। अगर आपको ये परिभाषा ऐसे समझ में नहीं आई तो मैं यहाँ पे आपको प्रैक्टिकली दिखाता हूँ कि कैसे होगा ये। देखो, सबसे पहले आपको ध्यान देना है कि अपने पास किसी तल में पहले एक स्थिर बिंदु होना चाहिए, मतलब फिक्स बिंदु होना चाहिए। तो मान लो जिस बोर्ड पे मैं लिख रहा हूँ ये एक तल है, समतल है। इस समतल पे मैं क्या करता हूँ, मैं कोई एक फिक्स बिंदु लेता हूँ। मैंने यहाँ पर कोई एक बिंदु लिया, ठीक है। ये जो बिंदु है ये मान लो फिक्स बिंदु है, स्थिर बिंदु है। अब इसी तल पे बाकी के जो दूसरे बिंदु होंगे जो इस स्थिर बिंदु से एक समान दूरी पे होंगे, ठीक है ना, कहाँ होंगे, एक समान दूरी पर होंगे, वही क्या कहलाएंगे, वही मिलके वृत्त बनाएंगे। जैसे सोचो, इसी तल पे मैंने कोई एक बिंदु लिया, यहाँ पर दूरी जो है, अगर मान लो यहाँ पर दूरी पांच सेंटीमीटर है, तो मैं बाकी के बिंदु भी पांच पांच सेंटीमीटर की दूरी पे ही लूंगा। अगर ये चार सेंटीमीटर तो बाकी भी चार चार पे लूंगा, ठीक है ना। मान लो अभी ये पांच सेंटीमीटर की दूरी पे है, तो मैंने एक दूसरा बिंदु लिया वापस से यहाँ पर, ये भी इससे फिर से पांच सेंटीमीटर की दूरी पे ही आएगा, क्योंकि दूरी इससे एक समान रहनी चाहिए, ठीक है। तो जो ये स्थिर बिंदु है, इससे जो दूसरे बिंदु मैं ले रहा हूं वो एक समान दूरी पे है, ये भी पांच सेंटीमीटर की दूरी पे है, ये भी पांच सेंटीमीटर की दूरी पे है, ये भी पांच सेंटीमीटर की दूरी पे है। इसी तरह से मान लो मैंने कोई एक बिंदु लिया, ये भी इससे पांच सेंटीमीटर की दूरी पे है, कोई बिंदु मैंने यहाँ लिया, ये भी इससे पांच सेंटीमीटर की दूरी पे है। तो जैसे जैसे मैं बिंदुओं की संख्या बढ़ाऊंगा, ठीक है ना, दूरी सबकी बराबर होनी चाहिए इस फिक्स बिंदु से, इस स्थिर बिंदु से। जैसे जैसे मैं बिंदुओं की संख्या देखो बढ़ा रहा हूं, सारे के सारे इससे कितनी कितनी दूरी पे है, पांच पांच की मान लो।
तो वैसे वैसे आपको नजर आ रहा है कि यहाँ पे वृत्त जैसा कुछ बन रहा है। तो जैसे जैसे बिंदुओं की संख्या बहुत ज्यादा होती जाएगी, अनंत हो जाएगी, तब आपको पूरा क्या नजर आने लगेगा, तब आपको पूरा एक वृत्त नजर आने लग जाएगा। तो फिर से इस परिभाषा पे एक बार नजर डालो, इसमें क्या बोला गया था कि एक तल पर स्थित उन सभी बिंदुओं का समूह जो उसी तल पर एक स्थिर बिंदु से समान दूरी पर हो, क्या कहलाएगा, ये वृत्त कहलाएगा। समझ में आ गया कि ये परिभाषा सटीक कैसे है। आपको याद रखना है ये एक तल में ही होना चाहिए, ठीक है ना। तो यहाँ पे तो टेढ़ा मेढ़ा बना था, यहाँ से आप अच्छे से देख सकते हो, ये अपना वो फिक्स बिंदु है, स्थिर बिंदु है, और यहाँ पे बहुत सारे अनगिनत बिंदु होंगे जो इस स्थिर बिंदु से समान दूरी पे होंगे। जो ये स्थिर बिंदु है इसी को हम बोलते हैं केंद्र। जो ये स्थिर बिंदु है इसी को हम क्या बोलते हैं, वृत्त का केंद्र। और जो ये सारे बिंदु थे जो समान दूरी पे थे, ये मिलके जो ये एक पथ बना रहे हैं, रास्ता, ये जो लंबाई बन रही है वृत्त की, इसी को इसकी परिधि बोला जाता है, ठीक है ना। मतलब ये क्या है, वृत्त की परिधि, ठीक है। परिधि किसे बोल रहे हैं, मैं फिर से एक बार हाईलाइट कर देता हूं। ये जो हिस्सा है पीला वाला जिसपे मैं पेन चला रहा हूं इस वक्त, इसको बोलते हैं, इसकी लंबाई, संपूर्ण लंबाई वृत्त की जो होती है इसको क्या बोलते हैं, परिधि, ठीक है। और ये जो बिंदु बीच में दिख रहा है जो स्थिर था, इसको क्या बोलते हैं, केंद्र, ठीक है। चलो, अगर मैं इस समान दूरी की बात करूं, मतलब क्या, जो ये केंद्र है जो स्थिर बिंदु था और यहाँ पे मैंने परिधि पे कोई बिंदु लिया, इनके बीच की जो दूरी थी, जो समान दूरी की बात की गई है यहाँ पर, ठीक है ना, उसी समान दूरी को हम क्या बोलते हैं, उसी समान दूरी को हम बोलते हैं वृत्त की त्रिज्या। तो एक वृत्त की अनगिनत त्रिज्याएं हो सकती है, ये भी त्रिज्या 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 है ना। तो एक वृत्त की अनंत या अनगिनत त्रिज्याएं हो सकती हैं। अब, अब अगर मैं यहां पर वृत्त की जो परिधि है, ठीक है, इस पे कोई दो बिंदु ले लूं और उनको मिला दूं तो मुझे एक रेखाखंड मिलेगा। उसी रेखाखंड को हम बोलते हैं वृत्त की जीवा। जैसे कि मैंने क्या किया, देखो वृत्त की परिधि पे एक बिंदु लिया, ये मान लो इस बिंदु का नाम मैं ए दे देता हूं, और दूसरा बिंदु मैंने लिया यहां पर बी। अब ये दोनों बिंदु वृत्त की परिधि पे हैं, तो वृत्त की परिधि को, वृत्त की परिधि पे जो दो बिंदु हैं उनको अगर मैं मिला दूं तो इनको मिलाने से मुझे क्या मिल रहा है, एक रेखाखंड ए बी मिल रहा है। यही ए बी क्या है, वृत्त की जीवा है। क्या है, जीवा है, ठीक है। अब अगर मान लो कोई जीवा केंद्र से होती हुई जाए, ठीक है, देखो ये जो मैंने बनाया ये भी जीवा है, मान लो ये पी क्यू, क्योंकि यहाँ पर P वृत्त के परिधि पे स्थित है, जो बिंदु Q है ये भी वृत्त की परिधि पे स्थित है, तो वृत्त की परिधि पे स्थित दो बिंदुओं को मिलाने वाला रेखाखंड हुआ PQ, ये भी एक जीवा है। जो PQ है ये सबसे बड़ी जीवा है वृत्त की, और जो सबसे बड़ी जीवा होती है उसी को बोला जाता है व्यास। ठीक है, तो जो ये पीला वाला PQ बना है ये क्या है, वृत्त की सबसे लंबी जीवा, जिसे हम बोलेंगे व्यास। आपको याद रखना है वृत्त की सबसे लंबी जीवा को व्यास कहा जाता है। व्यास जो होता है वो त्रिज्या का डबल होता है, ठीक है ना। मतलब जो ये त्रिज्या है देखो इसको बोलते हैं, डिनोट करते हैं आर से, रेडियस। ठीक है, तो व्यास में दो बार रेडियस आएगी, देखो यहाँ से यहाँ तक एक बार आर आएगा, फिर यहाँ से यहाँ तक दूसरी बार आर आएगा। तो यहाँ से आप कह सकते हो कि जो व्यास होता है, जो वृत्त की सबसे बड़ी जीवा है, ये दो गुणा में त्रिज्या के बराबर होता है, यानी त्रिज्या का डबल होता है, त्रिज्या का डबल होता है, ये आपको याद रखना है। तो केंद्र क्या होता है समझ में आ गया, परिधि क्या होती है समझ में आ गया, वृत्त क्या होता है समझ में आ गया, है ना। वृत्त हम सबको मिला के बोल रहे हैं, अगर बहुत सारे बच्चे होंगे जिनको परिधि और वृत्त में हो सकता है कंफ्यूजन आ गई हो, तो देखो सिर्फ इस हिस्से की अगर मैं बात कर रहा हूं जिसपे मैं पेन चला रहा हूं पीले कलर से, देखो जरा ध्यान से, ये चीज है परिधि, लेकिन वृत्त में सबको बोल रहा हूं, वृत्त में सब कुछ आ रहा है, मतलब वृत्त के ही हिस्से हैं। ये वृत्त की परिधि है, ये वृत्त का व्यास है, ये वृत्त की जीवा है, ये वृत्त का केंद्र है। जब मैं वृत्त बोल रहा हूं तो सब कुछ आ जा रहा है, लेकिन जब मैं परिधि बोल रहा हूं तो मैं सिर्फ इस हिस्से को बोल रहा हूं। समझ में आ गया? चलो इतना समझ में आया तो आगे चलते हैं। अगला जो कॉन्सेप्ट है ना अपना, वो ये है कि वृत्त जिस तल पर स्थित होता है उसे तीन भागों में बांट देते हैं। पहला भाग वृत्त की परिधि के जो अंदर है, जो सफेद वाला हिस्सा दिख रहा है, अंदर वाले भाग को हम बोलते हैं अभ्यंतर, ठीक। दूसरा भाग जो वृत्त के ना अंदर है ना बाहर है, मतलब वृत्त की परिधि पे ही स्थित है, जैसे कि ये जो हिस्सा दिख रहा है, ठीक है ना, ये जिसे मैं वृत्त की परिधि बोलूंगा, ठीक है, ये ना तो वृत्त के अंदर ना वृत्त के बाहर है, बीच वाला हिस्सा है, तो दूसरा हिस्सा ये हो गया। तीसरा हिस्सा जो वृत्त के बाहर आ रहा है यानी बहिर्भाग, तो वृत्त ने कितने हिस्सों में बांटा, तीन हिस्सों में बांट दिया। कौन कौन से, एक अंदर वाला जिसे अभ्यंतर बोलेंगे, दूसरा वृत्त पर स्थित यानी परिधि पे स्थित, आप ऐसे कह सकते हो, दूसरा हिस्सा, तीसरा जो परिधि के बाहर चला गया। ठीक, ये समझ में आ गया आपको। अगला जो कॉन्सेप्ट है वो क्या है, वो है चाप किसे कहते हैं। देखो जो वृत्त की परिधि थी अगर आप उसका टुकड़ा ले लेते हो तो वृत्त का चाप कहलाएगा। जैसे ये मान लो पूरा वृत्त की परिधि है, अब इसका मैंने एक टुकड़ा ले लिया, ठीक है ना, तो ये वृत्त का एक चाप हो गया, ठीक है। तो ये देखो ये क्या हो गया, वृत्त का एक चाप। ऐसे ये भी क्या है, वृत्त का एक चाप। जो छोटा होगा उसे लघु बोलेंगे, जो बड़ा होगा उसे दीर्घ बोलेंगे। लघु मतलब छोटा, दीर्घ मतलब बड़ा, तो मतलब एक लघु चाप यानी छोटा वाला चाप और ये दीर्घ चाप यानी बड़ा वाला चाप। तो मतलब परिधि का एक टुकड़ा क्या है, चाप। जब आप रचना करते हो ठीक है, रचना गोला प्रकार से, तो आप कहते हो ना इतने सेंटीमीटर का एक चाप लगाया, तो वहां पे क्या है, अगर आप पूरा बना देते तो पूरी परिधि बन जाती पूरा, ठीक है। लेकिन आप क्या करते हो, एक छोटा सा हिस्सा यानी परिधि का टुकड़ा बनाते हो, इसलिए वहां पे क्या बोलते हो कि भाई यहाँ पे इतनी सेंटीमीटर त्रिज्या लेके एक चाप लगाया, अगर आपको याद है रचना वाला चैप्टर तो, ठीक है। तो ये समझ में आ गया, परिधि का टुकड़ा चाप कहलाता है, ठीक है। अगर पूरा टुकड़ा ले लोगे तो मतलब परिधि का पूरा एक टुकड़ा है, पूरे चाप को क्या बोलते हैं, परिधि बोलते हैं, आप ऐसे भी समझ सकते हो, ठीक है। इसका छोटा टुकड़ा लोगे तो उसे लघु चाप बोलेंगे, बड़ा टुकड़ा लोगे तो दीर्घ चाप बोलेंगे, पूरा ही ले लोगे तो क्या हो जाएगा, वो पूरी परिधि बन जाएगी, ठीक। अगला अब हमें पढ़ना है कि ये वृत्तखंड क्या होता है और त्रिज्यखंड क्या होता है। लघु और दीर्घ बाद में देखेंगे, पहले समझो वृत्तखंड क्या होता है। वृत्तखंड का मतलब है कि वृत्त का वो क्षेत्रफल, वृत्त का वो क्षेत्र जहां पर वो किसके किसके बीच में हो, एक चाप के बीच में हो और एक जीवा के बीच में हो। देखो जरा, ये जो हिस्सा सफेद वाला आपको दिख रहा है ना, यहाँ पे लिखा हुआ है वृत्तखंड। अभी लघु को भूल जाओ, ये क्या है, वृत्तखंड। अब जो ये वृत्तखंड है ये किस किस के बीच में आ रहा है, मतलब इस हिस्से की बात कर रहा हूं मैं, ये किसके किसके बीच में आ रहा है, ये एक जीवा और एक चाप के बीच में आ रहा है, है ना। ध्यान से देखना, जो PQ है ये तो एक जीवा है। जीवा क्यों है, क्योंकि P जो है वो वृत्त के ऊपर स्थित है, यानी वृत्त की परिधि पे, Q भी वृत्त की परिधि पे है। वृत्त की परिधि पे स्थित दो बिंदुओं को अगर आप मिला रहे हो, PQ मिल रहा है आपको, तो क्योंकि जो PQ है वो वृत्त की परिधि पे स्थित दो बिंदुओं को मिलाने से मिला, इसका मतलब ये एक जीवा है, ठीक है। तो यहाँ पे ये जीवा हो गया, और ये देखो परिधि का एक टुकड़ा है, यानी एक चाप हो गया, अभी मैंने आपको बताया चाप, ठीक है। तो एक चाप और एक जीवा के बीच का हिस्सा जो है, यानी बीच का जो क्षेत्र है, उसे हम बोलते हैं वृत्तखंड। इसी तरह से आप ऊपर भी देख सकते हो, इसी तरह से, ठीक है, इसी तरह से आप ऊपर देखो, ये अपना जीवा और ये क्या है, ये भी क्या है, ये भी एक चाप है, ये बड़ा वाला चाप है। तो फिर से जीवा और चाप के बीच का जो हिस्सा है, फिर से हम उसे क्या बोलेंगे, वृत्तखंड। यानी ये भी वृत्तखंड है, नीचे जो था वो भी वृत्तखंड था। फर्क क्या है दोनों में भाई, ये वाला छोटा सा दिख रहा है तो इसे हम बोलते हैं लघु वृत्तखंड, ये वृत्तखंड बड़ा दिख रहा है तो इसको हम बोलते हैं दीर्घ वृत्तखंड। वृत्तखंड समझ में आ गया। अब बात करते हैं त्रिज्यखंड की। त्रिज्यखंड क्या है, जैसे हम केक काटते हैं ना, बर्थडे पे ऐसे काटा ऐसे काटा ऐसे निकाल के खिला दिया, तो जो ये हिस्सा होता है इस डिजाइन का, इसको हम बोलते हैं त्रिज्यखंड। सही परिभाषा क्या है, त्रिज्यखंड वृत्त का वो क्षेत्रफल होता है जो दो त्रिज्याओं और एक चाप के बीच में आता है। फिर से समझा रहा हूं, देखो यहां पर ये क्या है, ये त्रिज्या है, ये क्या है, ये भी एक त्रिज्या है, ये क्या है, ये एक चाप है, ठीक है ना। तो दो त्रिज्याएं हो गई, एक चाप हो गया। तो दो त्रिज्याओं और एक चाप के बीच का जो क्षेत्रफल है इसे हम क्या बोलते हैं, इसे हम बोलते हैं त्रिज्यखंड, ठीक है। अब क्योंकि इसके ऊपर वाला हिस्सा भी ऐसा ही है भाई, देखो अगर मैं ये त्रिज्या लूं, ये त्रिज्या लूं और नीचे वाला चाप ना लेके इस चाप की बात करूं तो ये भी तो एक चाप है। मतलब जो ये सफेद वाला हिस्सा नजर आ रहा है ये भी दो त्रिज्याओं और एक चाप के बीच का हिस्सा है। तो ये जो ऊपर वाला हिस्सा है ना, ये सारा, ये भी क्या है, ये भी तो एक त्रिज्यखंड है। समझ में आ गई बात? तो अब फर्क दोनों में बस ये है कि एक छोटा है एक बड़ा है। तो छोटे वाले को हम लघु और बड़े वाले को दीर्घ बोलेंगे, है दोनों ही त्रिज्यखंड। कभी आप कंफ्यूज हो जाओ, भूल जाते हैं बहुत बार पेपर में, तो ऐसा याद रखना यार, इसमें त्रिज्य त्रिज्या आ रही है तो मतलब इसमें त्रिज्या आएगी। देखो यहाँ पे कहीं त्रिज्या नहीं आई है तो वो वाला वृत्तखंड है, इसमें त्रिज्या का नामो निशान नहीं है, क्योंकि यहाँ पर नाम में भी त्रिज्या आ रही है, तो ये जो त्रिज्या और इसके बीच में होगा उसे हम त्रिज्यखंड बोलेंगे, इसको हम लघुखंड वृत्तखंड बोलेंगे, ठीक है। तो दो बातें आपको ये समझ में आ गई कि भाई त्रिज्यखंड क्या होता है और वृत्तखंड क्या होता है। जो छोटा होगा उसे लघु, जो बड़ा होगा उसे दीर्घ, ठीक। आगे देखते हैं, अब बात शुरू होती है प्रमेय की। मैंने आपको वीडियो के शुरू में समझाया था कि प्रमेय को यहाँ पे हम सिद्ध नहीं करेंगे, सिद्ध हम किसी और वीडियो में करेंगे, लेकिन जितनी भी प्रमेय हैं इस अध्याय में उन सभी को हम समझेंगे। यहाँ पे समझना ज्यादा जरूरी है ना, सिद्ध करना तो इन्हें बहुत आसान है, वो हम किसी और वीडियो में देख लेंगे, समझ में आ जाएगा, बट समझना जरूरी है क्योंकि जब हम प्रश्नों को कर रहे होंगे तो ये बहुत काम की चीज हो जाएगी, ठीक है। तो देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, प्रमेय दस दशमलव एक में वृत्त की बराबर जीवाएं केंद्र पर बराबर कोण अंतरित करती हैं। मतलब क्या कि समझो ये अपना एक वृत्त है, अब यहाँ जीवाओं की बात की गई है। जीवाएं मैं आपको पहले से समझा चुका हूं, वृत्त की परिधि पे दो बिंदु लो, उनको मिला दो, मिलाने से जो रेखाखंड मिला वो जीवा है। जैसे एक बिंदु ए लिया, एक बिंदु बी लिया, इनको मिला दिया, ये हो गई एक जीवा, ठीक है, क्योंकि मैंने दोनों बिंदु वृत्त की परिधि पे लिए। दूसरी बात, ये डी है, ये सी है, इनको मिला दोगे, ये भी हो गई एक जीवा। अब ये भी जीवा है, ये भी जीवा है, ठीक है ना। तो ये जो जीवाएं हैं अगर ये बराबर हैं, मान लो जितनी लंबी ये है उतनी लंबी ये है, यहाँ मैं बराबर कट लगा दे रहा हूं, मतलब अगर ये पांच सेंटीमीटर की है तो ये भी पांच सेंटीमीटर की है। तो अगर जीवाएं बराबर होंगी तो इनके दोनों एंड पॉइंट को अगर आप केंद्र पे मिलाओगे तो आपको एक कोण मिलेगा। ऐसे इसको मिलाओगे तो इस जीवा ने केंद्र पे जो कोण बनाया वो मिलेगा। तो अगर जीवाएं बराबर हैं तो जो एक कोण बनाएंगे ना केंद्र पे वो भी बराबर होंगे। मतलब अगर ये 50 डिग्री है तो ये भी 50 डिग्री होगा, अगर ये 60 डिग्री है तो ये भी 60 डिग्री होगा।
अगर ये x degree है तो ये भी x degree होगा। तो सिंपल सी ये प्रमेय है कि अगर वृत्त की जीवाएं बराबर हैं तो वो केंद्र पर बराबर कोण बनाएंगी। कोई जीवा केंद्र पे कौन सा कोण बनाएगी पहचानने का तरीका क्या है कि जो जीवा के सिरे हैं उनको आप ऐसे केंद्र से जोड़ दो, इनके बीच में जो एंगल आया समझ लो वो जीवा ने बनाया है केंद्र के ऊपर। ठीक, ये समझ में आ गया। इसका विलोम भी सत्य है। जैसे यहाँ पे हम बोल रहे हैं कि जीवाएं बराबर होंगी तो ये केंद्र पर कोण बराबर बनाएंगी, इसका उल्टा विलोम भी सत्य है जो कि 10.2 है, अभी मैं आपको दिखा दूंगा। उसमें क्या है कि अगर जीवाएं केंद्र पर बराबर कोण बनाती हैं तो पक्की बात है वो बराबर रही होंगी, ठीक है ना। यही अपनी प्रमेय है 10.2, मतलब उसका विलोम। यदि एक वृत्त की जीवाओं द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण बराबर है तो जीवाएं भी बराबर होती हैं। मतलब 10.1 और 10.2 एक दूसरे के विलोम है। फिर से समझ लो, 10.1 में क्या था भाई, जीवाएं बराबर है तो कोण बराबर होंगे। 10.2 में क्या है, कोण बराबर होंगे तो जीवाएं बराबर होंगी, सीधी सी बात है, ठीक है। तो अब आगे देखते हैं 10.3, ठीक है ना। एक और दो तो एक दूसरे का विलोम था, आपको एक समझ में आया तो दूसरा समझ में आ जाएगा। 10.3 क्या है, एक वृत्त के केंद्र से एक जीवा पर डाला गया लंब जीवा को समद्विभाजित करता है। वृत्त के केंद्र से कहां पे लंब डाल रहे हैं, जीवा पे। तो देखो अगर मैं इसको ए बोलूं, इसको बी बोलूं, केंद्र को ओ बोलूं, तो ए बी यानी कि ये एक जीवा है। क्यों? क्योंकि परिधि के दो बिंदुओं को मिला रही है ये रेखाखंड, तो इसको हम बोलेंगे जीवा। ओ केंद्र है, मैंने केंद्र से इस पे एक लंब डाल दिया, मतलब ये 90 डिग्री है, ठीक है ना। लंब डालोगे मतलब यहाँ से 90 डिग्री पे जाकर मिलना चाहिए। तो पक्की बात है कि जो ये जीवा ए बी है, जहां पर इसने इसे काटा, मान लो ये बिंदु एम है, तो पक्की बात है समद्विभाजित हो जाएगी, यानी जितना बड़ा ए एम होगा उतना ही बड़ा एम बी भी होगा, यानी ए एम और एम बी, जितना बड़ा ए एम यानी ये टुकड़ा उतना ही बड़ा एम बी ये टुकड़ा होगा। तो फिर से आप याद रखना, केंद्र से अगर किसी जीवा पे आप लंब डालते हो तो ये जीवा के दो बराबर टुकड़े मतलब उसे समद्विभाजित कर देता है। यही प्रमेय कहती है 10.3। बहुत इंपॉर्टेंट प्रमेय है, बहुत सारे सवालों को हल करने में ये चीज काम आएगी, तो इसको याद रखना। एक बार और रिपीट कर रहा हूं, किसी जीवा पर वृत्त के केंद्र से डाला गया लंब जीवा को समद्विभाजित कर देता है, मतलब दो बराबर बराबर टुकड़े कर देता है। आप इसको ऐसे भी समझ सकते हो कि अगर आपको वृत्त की किसी जीवा पे उसी वृत्त के केंद्र से लंब डालना है तो पक्की बात है आप उस जीवा के मध्य बिंदु को मिलाओगे तभी वो लंब होगा। मध्य बिंदु के अलावा कहीं और मिलाओगे तो वो 90 डिग्री नहीं बनाएगा, कुछ और बनाएगा, ठीक है। अब ये हो गई 10.3। 10.4 इसी का उल्टा है, यहीं पे समझा देता हूं, आगे मैं पढ़ दूंगा। 10.4 में क्या कहता है कि अगर आपने केंद्र को मिला दिया ऐसे जीवा से और जीवा के दो बराबर टुकड़े हो जाएं तो पक्की बात है वो लंब ही रहा होगा। मतलब अगर लंब डालोगे तो इसके दो बराबर टुकड़े हो जाएंगे और अगर आप दो बराबर टुकड़े करोगे तो पक्की बात है वो लंब ही बनेगा। यही कहता है दस दशमलव चार कि एक वृत्त के केंद्र से जीवा को समद्विभाजित करने के लिए खींची गई रेखा उस पर लंब ही होगी और कुछ नहीं हो सकता। ठीक है, तो ये समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं। अगला आसान सा है, तीन दिए हुए असररेखी बिंदुओं द्वारा होकर जाने वाला एक और केवल एक ही वृत्त होगा। मतलब अगर आप तीन बिंदु ऐसे लेते हो जो एक सीधी रेखा में ना हो, एक सीधी रेखा में ना होने का मतलब है कि हम उन्हें एक ही रेखा से नहीं मिला सकते। इन दोनों को मिलाओगे ये छूट जाएगा, इन दोनों को मिलाओगे ये छूट जाएगा, इन दोनों को मिलाओगे ये छूट जाएगा। मतलब ये तीन बिंदु असररेखी हैं, एक ही रेखा में नहीं है। तो अगर अपने पास कोई ऐसे बिंदु हो जो एक ही रेखा पर स्थित ना हो तो उनसे होकर जाने वाला हम एक ही वृत्त बना सकते हैं, कोई और वृत्त आप नहीं बना पाओगे जो इन्हीं दोनों से होकर जाए। अगर आपके पास सिर्फ दो वृत्त हो, दो बिंदु होते तो इनसे जाने वाले अनगिनत वृत्त बना सकते थे आप, ठीक है। लेकिन जो तीन बिंदु होंगे तो वो एक ही वृत्त उनसे होकर जाएगा जो इन तीनों से गुजरे। समझ में आ गई बात? तो इसको याद रखना। अगला क्या है, दस दशमलव छह पर मैं दस दशमलव छह क्या कहती है, एक वृत्त की बराबर जीवाएं केंद्र से समान दूरी पे होती हैं। अभी आप इसको भूल जाओ, ये मैं समझा दूंगा, पहले आप इतना पढ़ो। एक वृत्त की बराबर जीवाएं केंद्र से समान दूरी पे होती हैं। क्या मतलब है कि अगर हमें मान लो एक वृत्त है अपने पास और इसकी मैं दो बराबर जीवाएं ले लूं, मतलब एक जीवा मैंने ये ली, मान लो ये पांच सेंटीमीटर की है, कितने की है, पांच सेंटीमीटर की। एक मैं दूसरी जीवा यहां बनाऊं, ये भी मान लो कितनी है, पांच सेंटीमीटर की है, यहां बाहर लिख दो, अंदर जगह नहीं खींच भी जाएगी, ये भी पांच सेंटीमीटर की। जीवाएं क्या है, बराबर, जो कि यहाँ पे बात की गई थी वृत्त की जीवाएं हमें कैसे देखनी है, बराबर जीवाएं। तो जो ये बराबर जीवाएं हैं ये वृत्त के केंद्र से बराबर दूरी पे होंगी। एक बिंदु से एक रेखा या फिर रेखा खंड की दूरी कौन सी दूरी होती है, लंबवत दूरी, मतलब यहां से आप लंब खींचो, ठीक है। तो ये जीवा थी, केंद्र से जो इसकी दूरी होगी वही दूरी इसकी और इसके केंद्र के बीच में होगी। मतलब अगर मान लो ये छह सेंटीमीटर होगा, मैं एक एग्जांपल दे रहा हूं बस, ठीक है, तो ये भी छह सेंटीमीटर ही आएगा, ये कहने का मतलब है। मतलब अगर जीवाएं बराबर हैं तो इनके केंद्र और जीवाओं के बीच की दूरी, जो कि लंबवत दूरी होगी, फिर से बोल रहा हूं, ठीक है, इनकी लंबवत दूरी भी बराबर होगी। समझ में आ गया? एक बार और रिपीट करता हूं, अगर जीवाएं बराबर हैं तो केंद्र से डाला गया लंब भी बराबर होगा, आप ऐसे भी समझ सकते हो, ठीक है, जो लंबवत रेखाखंड ही बराबर होगा, ठीक है, और लंबवत दूरी को ही हम केंद्र और जीवा के बीच की दूरी बोलेंगे। अगर आपने यहाँ पे इसको ऐसे मिला दिया, कुछ और कोण बन रहा है, तो इस दूरी को हम केंद्र की जीवा से दूरी नहीं बोलेंगे। फिर से याद रखना, कौन सी दूरी, लंबवत दूरी, ठीक है।
चलो अब मैंने जिसको मिटाया था उसको समझ लो। यहाँ पे क्या बोला गया, सर्वांगसम वृत्तों की, ठीक है ना। मतलब सर्वांगसम वृत्त का मतलब होता है, जैसे एक वृत्त मैंने ये लिया, इसकी रेडियस मान लो छह सेंटीमीटर या कुछ भी ले लो, ठीक है, मान लो एक्स सेंटीमीटर है, और दूसरा वृत्त मैंने ये लिया, इसकी रेडियस भी उतनी ही होनी चाहिए एक्स सेंटीमीटर। मतलब अगर दो वृत्त की त्रिज्याएं बराबर हों तो उन वृत्तों को बोलते हैं कि वो सर्वांगसम होंगे। तो सर्वांगसम वृत्तों में भी ये नियम लगेगा। मतलब अगर यहाँ पर मैंने एक जीवा बनाई जो पांच सेंटीमीटर की है और यहाँ पर भी पांच सेंटीमीटर की बनाऊं, तो जितनी दूरी यहाँ पे होगी उतनी ही दूरी यहाँ पे होगी, लंबवत दूरी, ठीक है ना। वही यहाँ पे सर्वांगसम वृत्त बोल रहा है, ठीक है ना। तो आपको एक में देखना है या अलग अलग देखोगे तो दोनों की त्रिज्याएं बराबर होनी चाहिए, दोनों में ये नियम लग जाएगा। अब देखो जैसा ये दस दशमलव छह है, बिल्कुल इसका अपोजिट जो है वो दस दशमलव सात है। यहाँ पर क्या था कि अगर जीवाएं बराबर होंगी तो केंद्र से इनकी दूरी बराबर आएगी। दस दशमलव सात जब हम पढ़ेंगे तो उसमें क्या होगा कि अगर इनकी लंबवत दूरियां बराबर हैं तो पक्की बात है जीवाएं बराबर होंगी, यानी जो जीवाएं समदूरस्थ होंगी केंद्र से उनकी लंबाई बराबर ही आएगी, है ना। यही है दस दशमलव सात, ठीक है ना। यहाँ पे क्या बोला गया, एक वृत्त के केंद्र से समदूरस्थ जीवाएं लंबाई में समान होती हैं। मतलब क्या कि मतलब देखो एक जीवा ये है, एक जीवा है, केंद्र से इसकी दूरी निकाली तो ये मान लो छह सेंटीमीटर आया, इसकी दूरी निकाली तो ये मान लो छह सेंटीमीटर आया, मतलब ये वाली जीवा और ये वाली जीवा दोनों केंद्र से समान दूरी पे है, समदूरस्थ है। तो पक्की बात है जितनी लंबाई इस जीवा की होगी उतनी ही लंबाई इस जीवा की होगी, है ना, सीधी सी बात है। अगला क्या है, अब देखो जो दस दशमलव आठ है ये काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना, क्योंकि ये जो चीज है ना ये बहुत जगह आपके काम आने वाली है, ठीक है ना, ये पर मैं बहुत जगह आपके काम आएगी, तो इसको जरा ध्यान से देखना। क्या कहती है ये, एक चाप द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण वृत्त के शेष भाग के किसी बिंदु पर अंतरित कोण का दुगना होता है, ठीक है। मतलब कोई चाप जो केंद्र पर कोण बनाएगा और जो शेष भाग पर कोण बनाएगा उनमें क्या रिश्ता होगा, केंद्र वाला कोण शेष भाग वाले कोण का डबल होगा। ऐसे समझ में हो सकता है आपको ना आया हो, क्यों? क्योंकि इस प्रमेय को समझने के लिए पहले आपको दो चीजें अच्छे से नजर आनी चाहिए यहाँ पे। पहली चीज चाप, दूसरी चीज शेष भाग। मैं आपको दिखाता हूं, पहले आप इनको देखोगे तब आपको समझ में आएगा। चाप मान लो आपने कोई एक चाप लिया, ठीक है, ये चाप है जो पीला वाला हिस्सा परिधि का टुकड़ा चाप है, और जो दूसरा वाला चाप बच गया यानी कि ऊपर जो सफेद वाला हिस्सा बचा वो शेष भाग समझो अभी। तो ये पीला वाला हिस्सा क्या हुआ, चाप, जो ये सफेद वाला परिधि का टुकड़ा दिख रहा है आपको बचा हुआ यानी बड़ा वाला चाप, उसको अभी आप शेष भाग बोल रहे हो। तो ये जो चाप है ये केंद्र पर भी कोई कोण बना सकता है भाई, जैसे मैंने इस चाप का जो ये हिस्सा था इसको केंद्र से मिलाया तो यहां पर कोई कोण बनेगा जो इस चाप ने केंद्र पर कोण बनाया। अब इसी चाप को शेष भाग जो सफेद वाला हिस्सा बचा है अब इसी चाप के दोनों सिरों को, ठीक है, जो शेष भाग बचा है, ठीक है ना, वहां कहीं भी मिला दो। मान लो मैंने यहां से मिला दिया, ठीक है, तो इसको मैंने इससे मिलाया, इसको भी मैंने इससे मिलाया, तो यहां भी कोई कोण बनेगा, है ना। ध्यान से देखो, इस चाप ने ये जो कोण बनाया है बीच वाला, ये केंद्र पर बनाया गया कोण है इस चाप द्वारा, और इसी चाप के द्वारा ये शेष भाग पर बनाया गया कोण है। तो शेष भाग पे अगर ये x degree बनाएगा, मान लो x degree, तो यहाँ पर ये 2x degree बनाएगा, उसका डबल, मतलब अगर यहाँ 40 बनाएगा तो यहाँ 80 बनाएगा, 40 का डबल। यहाँ अगर 50 बनाएगा तो यहाँ 100 बनाएगा, यहाँ अगर ये 100 बनाएगा तो यहाँ 200 बनाएगा। समझ में आ गया? फिर से आप आपको ये चीज समझ में आ जाएंगी कि चाप द्वारा, देखो ये चाप है, ठीक है, केंद्र पर अंतरित कोण ये वाला, शेष भाग पर अंतरित कोण ये वाला, ठीक है ना। जो केंद्र पर अंतरित कोण होगा वो शेष भाग का दुगना होगा, यहाँ पे x तो उसका दुगना केंद्र पर 2x। तो ये पर मैं आपको समझ में आनी चाहिए। बहुत सवाल आ जाते हैं इस पे, है ना, आसान आसान से। जैसे अगर यहाँ पे मान लो देंगे 100 डिग्री, पूछ लेंगे यहाँ पर बताओ कितना बनेगा, तो यहाँ 100 है तो उसका आधा, यहाँ 50 बन जाएगा, ठीक है। बहुत सारे आसान आसान से सवाल आपको मिलेंगे इस पे, अगर आपको ये नियम पता है तो। जैसे यहाँ पे उन्होंने 60 दिया तो यहाँ पे उसका डबल 120 हो जाएगा, केंद्र वाला डबल होगा उसका बस, ठीक है। आपको ये याद रखना है। ये चीज समझ में आ गई। 10.8, 10.9 क्या है, एक ही वृत्तखंड के कोण बराबर होते हैं, ठीक है। वृत्तखंड मैंने आपको बताया था अभी, देखो याद करो, एक जीवा, ठीक है, और जो चाप, इसके बीच का जो हिस्सा है क्षेत्रफल, इसको वृत्तखंड बोलते हैं। बड़े वाले को दीर्घ और छोटे वाले को लघु ना, ऊपर वाले को दीर्घ, नीचे वाले को लघु। तो यहाँ पे क्या कह रहा है कि एक ही वृत्तखंड के कोण बराबर होंगे। जैसे समझो मैंने यहाँ पर एक जीवा खींची तो ऊपर वाला जो बड़ा वाला वृत्तखंड दिख रहा है वो एक वृत्तखंड हो गया, नीचे जो दिख रहा है वो एक हो गया। अब किसी एक वृत्तखंड में आप यहाँ इसके सिरे को मिला दो, मतलब जैसे यहाँ से मैंने यहाँ मिलाया तो यहाँ पे कोई कोण बना, मान लो ये 50 डिग्री का है, मान लो, ठीक है ना, एग्जाम्पल के लिए। तो अब आप ऊपर वाले वृत्तखंड में, ठीक है ना, अब आप ऊपर वाले वृत्तखंड में यहां और यहां से कहीं भी मिलाओगे, जैसे यहां से मिला दिया तो ये भी 50 डिग्री ही बनेगा। क्यों? क्योंकि ये जो लाइन वृत्तखंड बना रही है जीवा, मतलब इसी जीवा के दोनों सिरों को आप इस वृत्तखंड में कहीं भी मिलाओगे, अब हमेशा वो उतना उतना ही बनेगा। मतलब इसको अगर मैं यहाँ मिला दूं ये भी 50 ही बनेगा, इसको मैं यहाँ मिला दूं ये भी 50 ही बनेगा। पहचानने का तरीका क्या है, जितने भी कोण हैं उन सब की जो टांगे हैं वो इन्हीं दोनों बिंदुओं पे आके मिल रही है। ध्यान से देखो, इस कोण की बात करूं तो एक टांग कहाँ मिल रही है, मान लो ए पे आके, दूसरी टांग कहाँ पे जा रही है, बी पे जा रही है। इस कोण की बात करूं तो एक टांग कहाँ पे आ रही है, ए पे, दूसरी टांग कहाँ पे जा रही है, बी पे। इसकी बात करूं तो एक टांग कहाँ पे आ रही है, ए पे, दूसरी टांग कहाँ पे जा रही है, बी पे। तो ये सारे बराबर होंगे, 50 50 50 50। याद रखना कि जो हम मिला रहे हैं इनको ऊपर की तरफ ही मिलाएंगे, अब इसके नीचे की तरफ मत आना, क्योंकि एक ही वृत्तखंड होना चाहिए, एक ही वृत्तखंड मतलब ऊपर वाला लो या तो या तो नीचे वाला लो, एक ही तरफ मिलाना है आपको। समझ में आ गई बात? चलो अच्छा हाँ, पचास मैंने उदाहरण के लिए लिया, कुछ भी बन सकता है, लेकिन जितना एक बनेगा उतने ही बाकी बनेंगे, ठीक ठीक है। अगला देखो क्या है, अगला है चक्रीय चतुर्भुज, ठीक है ना, आसान सी चीज है लेकिन इंपॉर्टेंट है। चक्रीय चतुर्भुज किसे कहते हैं? ऐसा चतुर्भुज जिसके चारों शीर्ष किसी वृत्त की परिधि पे हो, ठीक है। जैसे अगर आपको मैं यहाँ पे दिखाऊं तो आपको नजर आ रहा होगा, जो ए है, बी है, सी है, डी है, ये सारे कहाँ हैं? वृत्त की परिधि पे हैं। तो जो ए बी सी डी ये चतुर्भुज बना, इसके चारों कोने चारों शीर्ष वृत्त की परिधि पे हैं, तो इसको हम बोलेंगे चक्रीय चतुर्भुज। तो ये आपको समझ में आ गया कि चक्रीय चतुर्भुज किसे कहते हैं, ठीक है। आप चक्रीय चतुर्भुज का गुणधर्म भी पढ़ लो, प्रमेय दस दशमलव एक एक, इसमें क्या लिखा हुआ है? चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोणों के प्रत्येक युग्म का योग 180 डिग्री होता है। मतलब अगर अपने पास कोई चक्रीय चतुर्भुज है तो इसके सम्मुख कोणों को ले लो, ये वाला कोण और ये वाला कोण, ठीक है, ए और सी, जैसे कि सामने सामने वाले कोण लिए हमने, तो पक्की बात है कोण ए और कोण सी को जोड़ के आएगा 180 डिग्री, और बी के सम्मुख कोण है कोण डी है, तो मतलब कोण बी और कोण डी इनको जोड़ के भी आएगा 180 डिग्री। तो आपको याद रखना है कि भाई अगर कोई चतुर्भुज चक्रीय चतुर्भुज है तो उसके सम्मुख कोणों को जोड़ोगे अगर तो कितना मिलेगा? 180 डिग्री। ये थी दस दशमलव एक एक। दस दशमलव एक दो जो है इसी का विलोम है, मतलब उसमें ये कह रहे हैं दस दशमलव एक दो में कि यदि किसी चतुर्भुज के सम्मुख कोणों का एक युग्म का योग 180 आ जाए तो वो चक्रीय चतुर्भुज ही बनेगा। यहाँ पे एक ही युग्म की क्यों बात करी है? क्योंकि अगर एक युग्म का योग 180 होगा तो बाकी दोनों का अपने आप ही 180 आ जाएगा, क्योंकि टोटल 360 होता है। एक जोड़े का 180 होगा तो दूसरे जोड़े के बारे में चिंता ही नहीं करनी, वो भी 180 रहेगा ना, ठीक है। तो चलो आपको ये समझ में आ गया। अब ये जो मैंने आपको सारी बातें बताई हैं इनको आप अच्छे से नोट्स लिख लेना, अच्छे से याद कर लेना, क्योंकि ये सारी बातें काम आएंगी जब हम इस चैप्टर के प्रश्नों को कर रहे होंगे। तो इस वीडियो में इतना ही, जल्दी मिलेंगे अगली वीडियो में। इस वीडियो को देखने के लिए thanks.